एवरीवन लास्ट कल जो मैंने आपको पिक्स सेंड की थी, उस सेशन को एक बार हम लोग ब्रीफ में एक्सप्लेनेशन उसका ले लेते हैं। सेशन पार्ट फ़र्स्ट ए का जो चैप्टर वन था वही चल रहा है। उसका सेशन सेकंड है। सेशन सेकंड जो है वो हमारा कहता है identify elements of communication cycle. Communication cycle के कौन कौन से एलिमेंट्स हैं? मतलब जिनकी वजह से या जिनकी जिनकी हेल्प से हमारा कम्युनिकेशन कंप्लीट होता है। दीज आर कॉल्ड एलिमेंट्स तो हाँ देखो, सबसे पहली वाली लाइन ये कहती है हमें कि ये कोई मैटर नहीं करता कि आपने कितना वैल्यूएबल या कितना एक्सीलेंट या कितना आ, अच्छा कंटेंट आपने सामने वाले इंसान को डिलीवर किया है। बशर्ते मायने ये रखता है कि जो भी आपने सामने वाले यूज़र को रिसीवर को जो भी डेटा सेंड किया है वो प्रॉपर कम्युनिकेट हुआ हो और सामने वाले को प्रॉपरली समझ आया हो। ठीक है? ये कहलाता है इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन। अगर हम इम्पोर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करें कम्युनिकेशन के तो सबसे पहला पॉइंट जो है क्लियर मतलब जो भी आपने, जो भी आप सामने वाले को कहना चाहते हो वो क्लियर होना चाहिए। सेकंड है कंसाइज दैट मीन्स जो भी आप लोगों ने लिखा है मतलब आपने चाहे बोल के बताया है या लिख के बताया है, वो सिंपल वर्ड्स में होना चाहिए ताकि रिसीवर उसको ईजीली अंडरस्टैंड कर सके। थर्ड है कंक्रीट दैट मीन्स उसमें एग्जैक्ट वर्ड्स का यूज़ किया गया हो और फ्रेजेस को यूज़ में लिया गया हो। मतलब कहने का ये है कि हमने जो वर्ड्स या हमने जो भी बात बोली, वो घुमा फिरा के नहीं बोली हो, डायरेक्टली एक्सप्लेन किया हो। करेक्ट फोर्थ है करेक्ट हम लोगों ने जो भी डेटा लिखा है, उसकी लैंग्वेज उसकी ग्रामर उसके स्पेलिंग्स करेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि अगर हम लोगों ने गलत लिखा तो वो मिस या मिसप्रिंट हो गया या गलती से लिख दिया या ध्यान नहीं रहा तो इससे उसका दूसरा शब्द का मतलब उस वर्ड का मीनिंग दूसरा भी निकल सकता है। ठीक है? इसी तरीके से इसके कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसमें मैसेज जो आप कन्वे कर रहे हैं वो कंप्लीट होना चाहिए। वर्ड्स जो भी आप लिख रहे हैं, जैसे कोहेरेंट है, जो वर्ड्स आप लिख रहे हैं उन, वो सेंसेबल होने चाहिए मतलब उनका कोई ना कोई मतलब होना चाहिए, उसी टॉपिक से रिलेटेड होने चाहिए। ये नहीं है कि आप बात तो कर रहे हैं कम्युनिकेशन की और उसमें डाल रहे हैं पर्सपेक्टिव, ठीक है। आ, उसके बाद ये है कि आपको रिस्पेक्टफुल होना चाहिए और ऑनेस्ट होना चाहिए जो भी आप लोगों ने सेंड किया उसके लिए। अब हम जो हमारा सेशन मेन जो कहता है एलिमेंट्स के बारे में, तो उन एलिमेंट्स को हम लोग देख लेते हैं। तो वो एलिमेंट्स क्या कहते हैं देखते हैं, चलिए।
एलिमेंट्स में सबसे पहला एलिमेंट आता है हमारा सेंडर। सेंडर कौन सा होता है? A sender is the source of message that is to be delivered to the receiver by the use of appropriate channel. Sender एक सोर्स है जो कि किसी भी मैसेज को रिसीवर तक सेंड करने का काम करता है और उसके लिए वो किसी स्पेसिफिक अप्रोप्रिएट चैनल को यूज़ में लेता है। मतलब एक जिसे हम लास्ट में अपन ने बात की थी ना, मोड्स को यूज़ में लेते हैं, चाहे वो वर्बल है, रिटर्न है, विजुअल है, मतलब कोई ना कोई चैनल तो यूज़ में लेगा ना जिससे कि सामने वाले तक वो डेटा इजीली कम्युनिकेट किया जा सके। सेकंड है आइडिया बाय सेंडर। जो भी अपन कम्युनिकेशन के लिए प्रोसेस लेते हैं वो आइडिया होना चाहिए सेंडर का, मतलब सेंडर के माइंड में वो प्रोसेस इजीली क्लियर होनी चाहिए कि हमें पहला कौन सा एलिमेंट लेना है और उस पर कौन सी प्रोसेस करवानी है कम्युनिकेशन के लिए, ताकि कि वो रिसीवर तक पहुंचाया जा सके इजीली। थर्ड, मैसेज। जो भी हम लोग सेंड करना चाहते हैं रिसीवर तक वो पर्टिकुलर कंटेंट होना चाहिए, मतलब वो एक प्रॉपर मैसेज होना चाहिए जो कि इजीली सेंड किया जा सके, मतलब उस मैसेज का कोई मीनिंग होना चाहिए। फोर्थ, इनकोडिंग। एनकोडिंग और डिकोडिंग जो सबसे आ, हम ये बोले कि इम्पॉर्टेंट है इस कंप्लीट एलिमेंट्स में, हम लोगों ने एनकोडिंग और डिकोडिंग दो प्रोसेस ऐसी हैं जो लास्टली आई थिंक सो मैंने आपको बताई होंगी, अगर नहीं भी बताई तो हम लोग एक बार वापस से इसे देख लेते हैं। एनकोडिंग और डिकोडिंग का मतलब अगर मैं सिंपल आपको बताना चाहूँ तो देखो, हम लोग ऐसा करते हैं कि जो भी हम लोगों ने कंटेंट दिया, लाइक पीसी में भी अगर हम लोगों ने कोई कंटेंट दिया तो डायरेक्टली उस कंटेंट को समझा नहीं जाता है, उसे हम किसी ना किसी मोड में उसको एक इंटरमीडिएट फॉर्मेट में कन, कन्वर्ट कर देते हैं, ताकि जो सामने वाला रिसीवर है वो उसे अच्छे से समझ सके। क्योंकि देखो, हम लोगों ने अगर कंप्यूटर में कंप्यूटर कंप्यूटर को कंप्यूटर वाली लैंग्वेज समझ में आती है, अगर हम लोगों ने टू प्लस टू किया तो वो उसको टू ना समझकर ज़ीरो वन में कन्वर्ट करके करता है, है ना। तो ये जो टू को ज़ीरो और वन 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 में जो कन्वर्जन अपन करते हैं, ये कंप्लीट प्रोसेस होती है एनकोडिंग। देखो क्लियर है। Encoding means converting source message in a set of symbols that can communicate to the receiver. जो भी अपन कम्युनिकेट करना चाहते हैं किसी मैसेज को, उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है, या तो किसी सिंबल्स में या कोई स्पेशल फॉर्मेट की कोई लैंग्वेज होती है तो उसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है ताकि वो इजीली रिसीवर तक कम्युनिकेट किया जा सके। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं कम्युनिकेशन चैनल जैसे कि अपन रिसीवर और सेंडर के बीच में, सेंडर और रिसीवर के बीच में जो भी हमारा कम्युनिकेशन लिंक है, जहाँ से डेटा हमारा एक नोड से दूसरे नोड तक आ रहा है, ट्रैवर्स करा रहा है, वो कोई ना कोई एक स्पेसिफिक चैनल हमारा होना चाहिए। जैसे कि अब अगर हम लोग आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो हमारा जो कम्युनिकेशन का मोड है वो क्या है? व्हाट्सएप। तो व्हाट्सएप हमारा क्या हो गया? कम्युनिकेशन चैनल हो गया। नेक्स्ट सिक्स्थ पॉइंट है हमारा रिसीवर। रिसीवर कौन होता है? एक पर्सन होता है जो कि सेंडर से सेंड किए हुए मैसेज को रिसीव करता है और उसी मैसेज के ऊपर अपना फीडबैक प्रोवाइड कराता है। जब हम लोगों ने फिफ्थ फोर्थ पॉइंट एनकोडिंग पढ़ा तो एनकोडिंग अगर हमने किसी डेटा को किया है तो उसका डिकोड भी होना चाहिए। तो हम बात करते हैं decoding. Decoding means to interpreting the messages in its original format. आपने भाई कंप्यूटर ने उसको कन्वर्ट करके आप तक पहुंचा दिया, प्रोसेस हो गई। जब आप तक वो फीडबैक जाएगा तो उसको वापस से इंटरप्रेट किया जाएगा उसके ओरिजिनल फॉर्मेट में, तभी तो आपको समझ में आएगा। मतलब जो प्रोसेस एनकोडिंग में हुई, डिकोडिंग में उसका जस्ट उल्टा हो जाएगा। एनकोडिंग में उसके सोर्स को कम्युनिकेट किया जाता है, है ना, किसी सिंबल से किसी स्पेसिफिक लैंग्वेज में, और डिकोडिंग में उसको उसके ओरिजिनल फॉर्मेट में वापस सेंड कर दिया जाता है, ठीक है। और लास्ट फीडबैक, जो सबसे लास्ट एलिमेंट होता है कम्युनिकेशन साइकिल का, वो क्या होता है? फीडबैक, जो कि रिएक्शन होता है रिसीवर का, जो कि एक रिसीवर सेंडर को एज अ रिस्पॉन्स प्रोवाइड कराता है, ठीक है। ये बेटा, ये जो भी अपन सेशन पढ़ रहे हैं बिल्कुल इजी है, क्योंकि हम लोग जो भी डेली रूटीन लाइफ में हमारे में जो भी होता है ये कंप्लीट उस पर डिपेंड करता है, बशर्ते कि ये स्पेसिफिक लैंग्वेज लेकर चलता है तो हमको लर्न करना होता है, उसको आईटी की फॉर्मेट में डेवलप करना होता है, सिर्फ इतनी सी बात है, ठीक है। इसके बाद वाला कंटेंट कल दूंगी वीडियो के साथ, ओके। तब तक के लिए अभी इस वीडियो में कंप्लीट वही है जो मैंने कल आपको फ़ोटो क्लिक करके सेंड किया था, ओके। लिख लीजिए, आ, कुछ नहीं समझ में आता तो मुझसे पर्सनली क्वेरी कर लीजिए, ओके। Thank you.